Idioms and phrases day fourth. Dear, आज idioms and phrases की ये चौथी क्लास है। अगर आप पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, English Depo पर आए हैं, तो आपको बता दें कि हम लोग idioms and phrases की सीरीज लॉन्च किए हुए हैं, जिसमें प्रत्येक दिन पांच idioms को ऐसी यूनिक Technique से सीखते हैं, यानी ऐसा सीखो कि कभी ना भूलो वाली Technique से सीखते हैं। आपको पता ही है idioms and phrases आपके एग्जाम में कितनी इंपॉर्टेंट है और इनको लर्न करना भी उतना ही डिफिकल्ट है। और हमने इसीलिए आपके इस idioms and phrases चैप्टर को ही बहुत ही आसान कर दिया है अपनी इस यूनिक Technique से। अगर आपने पिछली वीडियोस को नहीं देखा है तो आपको English Depo के इस चैनल पर प्लेलिस्ट में idioms and phrases नाम की प्लेलिस्ट मिल जाएगी, वहां से आप प्रत्येक वीडियोस को देख सकते हो। इसके बाद लेकिन पहले इसको देख लो। बढ़ते हैं आज की idioms की तरफ। हमारी जो पहले idiom है a cake walk. A cake walk my dear, जैसे हम इंडियन के लिए एक कहावत है, जब कोई किसी चीज को हल्के में लेता है तो कहते हैं ना कि हलवा समझ रखा है क्या। आपने भी कितनी बार किसी न किसी को कहा होगा हलवा है क्या, चले आए मुंह उठा के, हलवा समझ रखा है क्या। हम लोग ये हलवा वर्ड को किससे रिलेट करते हैं? कोई चीज जब कोई बहुत आसान लेता है, बहुत इजी समझता है, तो उसको कहते हैं हलवा समझ रखा है क्या। वैसे ही अंग्रेजों ने इस हलवा को अपने आप के यहां, अपने यहां वो किसके रूप में प्रयोग करते हैं? केक के रूप में। उनको जब यही वर्ड कहना होता है हलवा वाला, तो वो केक कहते हैं। तो अ केक वॉक का मतलब होता है एक आसान कार्य, an easy task, an easy work. जैसे हलवा वैसे केक भी अंग्रेजों के लिए, हमारे लिए हलवा है, उनके लिए केक है। हमारे लिए हलवा आसान को व्यक्त करता है, उनके लिए केक आसान को व्यक्त करता है। तो केक वॉक का मतलब आसान कार्य होगा, इजी वर्क, याद रहेगा। आगे बढ़ते हैं my dear, in black and white. In black and white का क्या अर्थ निकालोगे? अच्छा, आपको भी पता है, कोई न्यूज़पेपर उठा लो, कोई किताब उठा लो, मैक्सिमम किताबें, मैक्सिमम आप देखोगे कि व्हाइट पेज होता है और ब्लैक इंक से लिखा होता है, in black and white. अगर कोई ऐसी चीज है जो व्हाइट मतलब कोई ऐसी चीज है जो in and black, in black and white form में है, in black and white form में है, मतलब कि व्हाइट पर लिखी है ब्लैक इंक से, मतलब व्हाइट पर ब्लैक इंक है। इसका अर्थ क्या निकाल सकते हो कि वो चीज लिखित रूप में है। कैसे रूप में है? लिखित रूप में है, क्योंकि ब्लैक एंड व्हाइट तो मैक्सिमम नंबर में आपको किताबें मिलती हैं, मैक्सिमम नंबर में कोई भी चीज लिखा जाता है तो ब्लैक इंक से व्हाइट पेज पर। तो in black and white form में अगर कोई, अगर आपको कोई चीज मिलती है, इसका मतलब है वो लिखित रूप में मिलती है। तो in black and white का मतलब होता है इन राइटिंग, लिखित रूप से। आगे है out of the world. Out of the world, संसार से बाहर, संसार से परे। अरे कोई चीज संसार से परे कब होगी? जब वो चीज बहुत अद्भुत होगी, बहुत शानदार, लाजवाब होगी, तभी तो कहा जाएगा भैया इस संसार से तो बिल्कुल ऐसा क्रिएशन है, ऐसी चीज है, संसार से परे है, मतलब इसके जैसा संसार में कुछ है ही नहीं, संसार से बाहर है बिल्कुल ये। तो आउट ऑफ द वर्ल्ड का मतलब है शानदार, एक्सट्रीमली गुड, इंप्रेसिव, बहुत गजब की। तो आउट ऑफ द वर्ल्ड वही चीज होती है ना, कहते भी हैं हम लोग भैया इस, ऐसा तो संसार में है ही नहीं कोई इस तरह से, ऐसा तो संसार में कोई है ही नहीं, मतलब आउट ऑफ द वर्ल्ड है, मतलब वो बहुत लाजवाब है, शानदार है, इंप्रेसिव है। आगे बढ़ते हैं, out of the woods. Out of the woods, woods मतलब जंगल, जंगल से बाहर हो गया। अच्छा, अगर कोई जंगल में है तो क्या बहुत आनंद में होगा? नहीं नहीं नहीं, कभी नहीं हो सकता। जंगल में बहुत सारी मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है, तो बहुत सारी मुश्किल में है। लेकिन अगर वो जंगल से बाहर निकल आया, इसका मतलब है वो मुश्किल से बाहर निकल आया। तो आउट ऑफ द वुड्स का मतलब क्या होगा? मुश्किल से बाहर, आउट ऑफ डिफिकल्टी। याद रहेगी ना? रिलेट करो, याद बिल्कुल रहेगी। आगे बढ़ते हैं, out of the fire pan into the fire. Low, out of बाहर निकला, द फायर पैन मतलब, अ, गर्म पैन से, गर्म कढ़ाई से बाहर निकला, इनटू द फायर, और कहां चला गया? फायर में, आग में चला गया। क्या अर्थ निकलेगा? मतलब एक तो बेचारा खुद ही गर्म पैन में था, गर्म कढ़ाई में था, मुश्किल परिस्थिति में तो था ही, बुरी परिस्थिति में, बुरी स्थिति में तो था ही, निकला भी तो निकल के फिर चला गया आग में, मतलब और बुरी स्थिति में चला गया। तो एक समस्या से निकला, दूसरी में फंस गया, बद से बदतर हो गया।
From a bad situation to a worse, मतलब एक बुरी स्थिति से बाहर निकला और उससे भी बुरी स्थिति में फंस गया। तो out of the fire pan into the fire का मतलब क्या होगा? एक समस्या से निकलकर दूसरी में फंस गया। हुआ ना, गर्म कढ़ाई से बाहर निकला, मतलब गर्म कढ़ाई में अगर कोई है तो एक समस्या में फंसा ही है, लेकिन उससे बाहर निकला आग में घुस गया, तब तो और एक समस्या में फंस गया। एक से निकला दूसरी में फंस गया, तो एक समस्या से निकलकर दूसरी में फंसना, from a bad situation to a worse. वहां पे तो बैड सिचुएशन थी, कढ़ाई में था तो कुछ तक तो ठीक था, आग में चला गया, एकदम से बुरी स्थिति में पहुंच गया। इसी को बोला जाता है बद से बदतर होना। आई होप डियर कि आपको ये idioms याद रहेंगी। अगर आपको लगा कि English Depo ये चैनल आपके एग्जाम के लिए कुछ वैल्यू प्रोवाइड कर रहा है, आपको आपके एग्जाम के लिए आपकी हेल्प कर रहा है, आपको इंग्लिश सीखने में आपकी मदद कर रहा है, तो आप बेहिचक इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दो। यहां पर आपको संपूर्ण इंग्लिश वंडरफुल वे में सिखाई जाएगी। ऐसा सीखो कि कभी ना भूलो वाली Technique से सिखाई जाएगी। इसलिए हमें उम्मीद है कि आगे भी हम इसी तरीके से आपको इंग्लिश सीखने में मदद करते रहेंगे। इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। अगर आपको कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है, कोई प्रॉब्लम है, तो आप हमें कमेंट करके बताइए। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। अपना ख्याल रखिएगा। Take care of yourself.